Hello friends, good evening. MCSA Academy में आपका स्वागत है। I hope आप लोग अच्छे होंगे और एंजॉय के साथ पढ़ाई भी कर रहे होंगे। जैसा कि हम लोग Koshika Vigyaan के बारे में देख रहे थे, Koshika Vigyaan में उस और उनके कोशिका के अंगों के बारे में हम लोग डिस्कस किए थे लास्ट वीडियो में। उसमें हम लोग कोशिका भित्ति, जीवद्रव्य, रिक्तिकाएँ, प्लाज्मा झिल्ली, ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर लिए थे। तो उसी क्रम में हम लोग का आज का जो टॉपिक है वो माइटोकॉन्ड्रिया, गाल्जिकाय और अंतःप्रद्रव्यी जालिका से संबंधित क्वेश्चन है। और ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी न किसी एग्जाम्स में आए हैं, इसीलिए आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा और जो ना समझ में आए उसको बार बार रिवीजन कीजिएगा और नोट करने की कोशिश कीजिएगा ताकि आप लोगों को बाद में रिवीजन करने में आसानी रहे। और आप लोग वीडियो को ज़रूर टाइमली देखा करें और मिस बिल्कुल मत किया करें, जब तक कोई अर्जेंट काम ना हो आप लोग क्लास मिस ना किया करें। और सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, किसी ना किसी एग्जाम्स में आए होते हैं। और I hope आप लोग को तो अब सारे टॉपिक क्लियर हो गए होंगे। बायो में जितने भी टॉपिक मैंने समझाया आप लोगों को, उन सारे चैप्टर से जो भी कॉन्सेप्ट हैं क्लियर हो गए होंगे। उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं, देखते हैं। हम लोग पहला क्वेश्चन लेते हैं, इनमें से कौन कोशिका द्रव्य के भाग में शामिल है? आपको बताना इनमें से कौन है जो कोशिका द्रव्य के भाग में शामिल है। एक्टोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट, मीसोप्लाज्मा, उपर्युक्त सभी। तो चलिए बता दीजिए कौन सा हो सकता है। मैंने आपको बताया था कि जीव द्रव्य के कितने भाग होते हैं और फिर उस जीव द्रव्य में जो कोशिका द्रव्य पाए जाते हैं उसके कितने भाग होते हैं। तो चलिए तो बात कर लेते हैं जीव द्रव्य की। जीव द्रव्य क्या होता है, मैंने आपको बताया था जीव द्रव्य क्या होता है, आप लोग बताइए, कमेंट कीजिए क्या था। तो जीव द्रव्य जो होता है इसको हम प्रोटोप्लाज्म भी कहते हैं और ये कोशिका के अंदर के संपूर्ण पदार्थ को जीव द्रव्य कहते हैं। और जीवों में होने वाली जो समस्त जैविक क्रियाएं होती हैं वो जीव द्रव्य में ही संपन्न होती है, इसीलिए जीव द्रव्य को हम जीवन का भौतिक आधार भी कहते हैं। और जीव द्रव्य की जो खोज है या इस पदार्थ का जो नाम है ये पुरकुंजे और एच बी मोहल ने इस पदार्थ को प्रोटोप्लाज्म नाम दिया था। और इसके भौतिक गुण भी थे, रासायनिक गुण भी थे, जिससे हम लोग डिस्कस किए थे। भौतिक गुण में बताया था मैंने कि जीवद्रव्य जो होता है वो रंगहीन होता है, अर्ध पार अर्ध पारदर्शक होता है, अर्ध तरल पदार्थ होता है और इसमें जल की जो मात्रा होती है वो साठ से अस्सी परसेंट होती है। प्लाज्मा की बात नहीं कर रहा है, ये प्रोटोप्लाज्म की बात कर रहा है। प्रोटोप्लाज्म में आपका जल का मात्रा साठ से अस्सी परसेंट होता है। और हम मैंने इसमें आपको सॉल के बारे में, जेल के बारे में, रिक्तिका के बारे में ये सारी चीज़ें आपको बता दिए थे। और आपका ये भी मैंने बताया था कि जीवद्रव्य जो होते हैं ये इसके दो भाग होते हैं, कोशिका द्रव्य और केंद्रक होता है। कोशिका द्रव्य जो होता है उसको साइटोप्लाज्म कहते हैं और केंद्रक तो आप जानते ही हैं न्यूक्लियस होता है। तो कोशिका द्रव्य जो होता है वो जीवद्रव्य का वह भाग होता है जो केंद्रक के बाहर तथा कोशिका कला के अंदर होता है, वो कोशिका द्रव्य कहलाता है। और कोशिका द्रव्य आपका तीन प्रकार के होते हैं, तीन भागों में बांटा जाता है, एक्टोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट और मीजोप्लाज्म के नाम से जाना जाता है। एक्टोप्लास्ट जो होता है ये कोशिका द्रव्य का बाहरी भाग जो कोशिका भित्ति के संपर्क में होता है और एक महीन झिल्ली के रूप में होता है। इसे हम, इसको हम जीवद्रव्य कला, प्लाज्मा कला, प्लाज्मा लेमा या एक्टोप्लास्ट भी कहते हैं। और आपका टोनोप्लास्ट जो होता है टोनोप्लास्ट जो होता है ये रिक्तिका या रसधानी के चारों ओर एक पतली झिल्ली होती है और यह संरचना में प्लाज्मा के समान होता है। इसको रिक्तिका झिल्ली या टोनोप्लास्ट कहते हैं। और मीसोप्लाज्म जो है आपका ये एक्टोप्लांट और टोनोप्लास्ट इन दोनों कोशिकाओं के बीच में पाया जाना, पाया जाता है, इसे हम मीसोप्लाज्म कहते हैं। और इसमें कोशिका के सभी कोशिकांग और निष्क्रिय पदार्थ पड़े रहते हैं आपके मीसोप्लाज्म में। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। कोशिका द्रव्य के तीन भाग होते हैं, एक्टोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट, मीसोप्लास्ट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मीसोप्लाज्म निम्न में से किस कोशिका द्रव्य के बीच में पाया जाता है? एक्टोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट और मीसोप्लास्ट, एक्टोप्लास्ट और मीसोप्लाज्म, उपर्युक्त सभी। तो चलिए अभी तो मैंने आपको इसके बारे में बता दिया कि आपका किसमें किसमें मीसोप्लाज्म पाए जाते हैं, एक्टोप्लास्ट और टोनोप्लास्ट में क्या क्या पाए जाते हैं। तो चलिए बता दीजिए क्या हो सकता है, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है, आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो आपका मीसोप्लाज्म जो है ये एक्टो एक्टोप्लास्ट और टोनोप्लास्ट के बीच में पाया जाता है, एक्टोप्लास्ट और टोनोप्लास्ट के बीच में पाया जाता है और इसमें जो है सभी कोशिकांग और निष्क्रिय पदार्थ पड़े रहते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, एक्टोप्लास्ट और टोनोप्लास्ट। और मीसोप्लाज्म जो है ये आपका कोशिका द्रव्य का भाग है, ओके, ना कि जीव द्रव्य का। जीव द्रव्य का भाग पूछेगा तो वो आपका कोशिका द्रव्य और केंद्रक हो जाएगा, और कोशिका द्रव्य का भाग जो पूछेगा तब एक्टोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट और मीजोप्लाज्म हो जाएगा। तो मीजोप्लाज्म जो है ये आपका एक्टोप्लास्ट और टोनोप्लास्ट के मध्य का भाग होता है। Okay, option number first right है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी कोशिका उपापचयी सक्रिय कोशिकांग में शामिल नहीं है? उपापचयी सक्रिय कोशिकांग में शामिल नहीं है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि जो आपका कोशिका द्रव्य है उसको दो पार्ट में बांटते हैं, उपापचय के सक्रिय कोशिकांग और उपापचय के निष्क्रिय पदार्थ होते हैं। उपापचय के जो सक्रिय कोशिकांग होते हैं उसमें आपका तारक काय, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गाल्जी काय, लाइसोसोम, माइक्रोबॉडीज, माइक्रोकांडिया, लवक, राइबोसोम्स, ये सारे आपके उपापचय के सक्रिय कोशिकांग हैं। सक्रिय मतलब आप जानते हैं जो एक्टिव होते हैं, और निष्क्रिय पदार्थ जो आपके एक्टिव नहीं होते हैं, इनएक्टिव होते हैं। तो आपके जो निष्क्रिय पदार्थ हैं उसको आपको तीन पार्ट में है, संचित खाद्य पदार्थ, स्रावी पदार्थ और उत्सर्जित पदार्थ। तो अभी हम लोग उपापचय के सक्रिय कोशिकांग के बारे में डिस्कस करेंगे और उपापचय के निष्क्रिय पदार्थ के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो चलिए इसमें हमको बताना था कि निम्न में से कौन सी कोशिका उपापचयी सक्रिय कोशिकांक में शामिल नहीं है। शामिल नहीं है आपको बताना, कोई एक है जो इसमें शामिल नहीं है। तो पहला ऑप्शन है तारक काय, सेकंड है गाल्जी काय, यहाँ पे गाल्जी काय होगा, गाल्जी काय, माइक्रोबॉडी और स्रावी पदार्थ। तो चलिए बता दीजिए कौन सा, अभी मैंने आपको बता दिया।
कि इसमें क्या हो सकता है। तो आपका जो है अंत उपापचयी सक्रिय कोशिकांग में जो है आपका तारक काय भी है और गाल्जी काय भी है और माइक्रोबॉडी भी है, और आपका ये स्रावी पदार्थ जो है ये आपका निष्क्रिय पदार्थ में है, ये आपका सक्रिय पदार्थ में नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो गया। फिर से एक बार देख लीजिए, आपका जो जीवद्रव्य होता है, जीवद्रव्य आपका दो पार्ट होता है, इसमें कोशिका द्रव्य और केंद्रक होता है। कोशिका द्रव्य जो होता है इसको भी दो भाग में बांटते हैं, उपापचय के सक्रिय कोशिकांग और उपापचय के निष्क्रिय पदार्थ। फिर उपापचय के जो सक्रिय कोशिकांग होते हैं उसको कई पार्ट होते हैं, जिसमें आपका तारक काय आता है। तारक काय जो होता है ये प्रायः जंतु कोशिका में ही पाई जाती है। और आपका अंतःप्रद्रव्यी जालिका होता है। सेकंड जो है, थर्ड जो है आपका गाल्जी काय होता है जिसे डिक्टियोसोम कहते हैं, लाइसोसोम होता है, माइक्रोबॉडीज होता है। माइक्रोबॉडीज के अंतर्गत तीन पार्ट होते हैं, ग्लाइऑक्सीसोम, पराक्सीसोम्स, स्फेरोसोम। फिर उसके बाद माइक्रोकॉन्डिया है, लवक है। लवक आप जानते होंगे, प्लास्टिड जिसे कहते हैं, इसमें हरित लवक, आवर्णी लवक, वर्णी लवक आते हैं और आपका राइबोसोम। ये सारे जो है आपके उपापचय के सक्रिय कोशिकांग है। तो अगर इसके अलावा कोई आएगा तो आपका इसमें ऑप्शन में नहीं होगा। तो आपका इससे ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है स्रावी पदार्थ जो आपका निष्क्रिय पदार्थ है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोकॉन्डिया की खोज किसने किया था? माइक्रोकॉन्डिया की खोज किसने किया था? कोलिकर, पैलाडे, कैमिलो, के आर पोर्टर। तो चलिए बता दीजिए माइक्रोकॉन्डिया की खोज किसने किया था। माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में तो आप लोग बहुत अच्छे से पढ़े हैं, तो चलिए बता दीजिए क्या हो सकता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है आपका यूकैरियोटिक कोशिका के कोशिका द्रव्य में अनेक सूक्ष्म गोलाकार छड़ या कण के आकार की संरचना पाई जाती है, जिन्हें हम माइक्रोकॉन्डिया कहते हैं। माइक्रोकॉन्डिया जो होता है इसका सर्वप्रथम खोज जो होता खोज कोलिकर ने 1880 में किया था। माइक्रोकॉन्डिया की खोज कोलिकर ने 1880 ईस्वी में अठारह अठारह सौ अस्सी ईस्वी में कोलिकर ने किया था। और आपका उसके बाद 1890 ईस्वी में अल्टमान ने इसका वर्णन के जो है अल्टमान ने इसका वर्णन बायोप्लास्ट के नाम पे कर दिया। बायोप्लास्ट के नाम पे आपका वर्णन किसने किया था? तो आपका बायोप्लास्ट के नाम पर अल्टमान ने किया था। अल्टमान, देखिए ये भी क्वेश्चन पूछता है कि आपका जो आपका ये माइटोकॉन्ड्रिया है इसको बायोप्लास्ट के नाम से किसने बताया था? तो ये अल्टमान ने 1890 ईस्वी में इसका वर्णन जो किया था वो बायोप्लास्ट के नाम से किया था। और बेंडा ने इसको सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में इन रचनाओं को माइक्रोकॉन्डिया कहा था। तो देख लीजिए तीन क्वेश्चन है। सबसे पहले जो माइक्रोकॉन्डिया की खोज किए थे वो कोलिकर ने किया था 1880 ईस्वी में, और उसके बाद 1890 ईस्वी में अल्टमान ने इसका वर्णन बायोप्लास्ट के नाम से किया। उसके बाद बेंडा ने सन अठारह सौ सत्तानवे में इन रचनाओं को माइक्रोकॉन्डिया नाम दे दिया। तो इसमें आपका तीन क्वेश्चन है, कोलिकर, अल्टमान और बेंडा, ये तीनों माइक्रोकॉन्डिया से ही संबंधित हैं। ठीक है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, कोलिकर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? बैक्टीरिया, नील हरित शैवाल, एक व दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। आपको बताना इनमें से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है। तो चलिए बता दीजिए क्या हो सकता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में आपको बताया कि ये यूकैरियोटिक कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य में अनेक सूक्ष्म गोलाकार छड़ या कण के आकार की संरचना होती है। और यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक में मैंने आपको बताया था कि जो यूकैरियोटिक होते हैं उसमें आपके केंद्रक पूर्ण विकसित होते हैं, पाए जाते हैं। प्रोकैरियोटिक में आपके केंद्रक पूर्ण विकसित नहीं होते हैं या आपका केंद्रक अनुपस्थित होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में आपके केंद्रक पाए जाते हैं, यूकैरियोटिक कोशिका के हैं। इसकी खोज सबसे पहले कोलिकर ने किया था, उसके बाद अल्टमान ने इसका वर्णन बायोप्लास्ट के नाम से किया, फिर वेंडा ने इसको सन अठारह सौ सत्तानवे में इन संरचनाओं को माइटोकॉन्ड्रिया नाम दे दिया। और माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है ये बैक्टीरिया, नीले हरे शैवाल की कोशिकाओं को छोड़कर पौधे और जंतु की समस्त कोशिकाओं में पाए जाते हैं और इनकी लंबाई सामान्यतः पाँच मिली माइक्रोन होती है। पाँच, पाँच मिली माइक्रोन, इसका जो पाँच मिली माइक्रोन जो होती है इसकी लंबाई होती है। और आपका इसका व्यास जो होता है वो जीरो दशमलव दो से दो मिली माइक्रोन तक होता है, दो मिली माइक्रोन तक होता है, ठीक है। तो इसका जो लंबाई मतलब लंबाई ये वाली लंबाई हो गई और ये आपका व्यास हो गया। इसमें व्यास की बात कर रहा है, ये पूरा व्यास जो होता है ये दो से पॉइंट टू से टू मिली मिली माइक्रोन होता है और आपकी इसकी जो लंबाई होती है वो पाँच मिली माइक्रोन होता है। तो इस टाइप से माइ माइटोकॉन्ड्रिया का फिगर इस टाइप से कुछ होता है, ऐसे ही रहता है, इसमें ऐसे झिल्ली बनी रहती है, फिर इसके अंदर ऐसे छोटी ऐसे ऐसे की संरचना होता है, इस टाइप का संरचना होता है माइटोकॉन्ड्रिया, इसी में सब आपका उपस्थित होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया इसी है। तो आपका इसमें था माइटोकॉन्ड्रिया नहीं, किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता ये आपको बताना था। तो मैंने बताया कि आपको जो माइटोकॉन्ड्रिया है ये बैक्टीरिया और नीले हरे शैवाल की कोशिकाओं को छोड़कर पौधे और जंतुओं की समस्त जीवित कोशिकाओं में पाए जाते हैं और इसका जो लंबाई है वो पाँच मिली माइक्रोन है, इसका व्यास पॉइंट टू से टू मिली माइक्रोन होता है और माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या भी भिन्न भिन्न कोशिकाओं में भिन्न भिन्न होती है और माइटोकॉन्ड्रिया लगभग साठ एंगस्ट्राम मोटी होती है और इसमें वसा प्रोटीन द्वारा निर्मित बाहरी और भीतरी दो झिल्लियों द्वारा घिरी होती है। ये बाहरी झिल्ली ये हो गया, भीतरी झिल्ली ये हो गया, जो मैंने अभी आपको दिखाया बनाया फिगर में। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया जो होती है ये साठ एंगस्ट्राम, साठ एंगस्ट्राम जो होती है मोटी होती है और ये वसा प्रोटीन जिसे लिपोप्रोटीन भी कहते हैं, लिपिड और प्रोटीन भी कहते हैं, लिपोप्रोटीन भी कहते हैं, इसके द्वारा इसकी जो दोनों झिल्लियाँ हैं ये लिपोप्रोटीन की बनी होती हैं और इनकी रचना जो, इनकी इकाई जो होती है झिल्ली की तरह होती है। इनकी रचना इकाई जो होती है उसको हम यूनिट मेम्ब्रेन बोलते हैं, वो एक झिल्ली की तरह होती है। और बाहरी झिल्ली जो होती है सपाट होती है, बाहरी झिल्ली जो होती है एकदम प्लेन होती है, ये बाहरी झिल्ली है एकदम प्लेन होती है। और आपका जो भीतरी झिल्ली होती है वो अंदर की माइटोकॉन्ड्रिया की गुहा में बहुत सी हाथ की उंगलियों की संरचना होती है। अभी मैंने आपको बनाया फिगर कि माइटोकॉन्ड्रिया ऐसे करके होता है, उसके अंदर फिर एक दूसरी एक बाहरी झिल्ली एक आंतरिक झिल्ली होती है, फिर इसके अंदर ऐसे करके संरचना होती है, ऐसे करके संरचना होती है, ये आपकी उंगली के आकार की संरचना होती है। तो यही है कि भीतरी जो झिल्ली होती है उसमें अंदर की तरह माइटोकॉन्ड्रिया की गुहा में बहुत सी हाथ की उंगलियों की तरह रचनाएं भी पाई जाती हैं, जिन्हें हम क्रिस्टी कहते हैं। इस टाइप की जो संरचनाएं होती है इसे हम क्रिस्टी कहते हैं। और अंदर की जो झिल्ली होती है माइटोकॉन्ड्रिया को दो विभिन्न कोष्ठों में बांटते हैं, विभिन्न कोष्ठकों में बांटते हैं, बाह्य कोष्ठक और आपके भीतरी कोष्ठक। बाह्य कोष्ठक जो होता है ये बाहरी और भीतरी झिल्लियों के बीच में होता है। बाह्य कोष्ठक यहाँ पे होता है, भीतरी और आपके बाहरी, बाहरी और भीतरी के बीच में आपका बाह्य कोष्ठक होता है और जो साठ से अस्सी एंगस्ट्राम होता है। और भीतरी कोष्ठक जो होता है भीतरी झिल्ली तथा घिरा हुआ काफ़ी बड़ा भाग होता है। भीतरी झिल्ली ये हो गया जो काफ़ी घिरा हुआ भाग होता है जिसमें सघन और कणिकायुक्त जलीय पदार्थ, इसके अंदर जेली पदार्थ भरा होता है जिसे हम मैट्रिक्स कहते हैं। तो आपको माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में जान गए होंगे कि क्या होता है। तो आपके बैक्टीरिया और नीले हरी शैवाल दोनों में आपके माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाए जाते। तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा, एक व दो दोनों। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, माइटोकॉन्ड्रिया के बाहरी और भीतरी झिल्लियों के बीच का स्थान कहलाता है। बीच माइटोकॉन्ड्रिया का जो बाहरी और भीतरी झिल्लियों के बीच का स्थान क्या कहलाता है? बाह्य कोष्ठ, भीतरी कोष्ठ, एक व दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो चलिए बता दीजिए, इसको मैंने आपको बता ही दिया कि बाहरी कोष्ठ और भीतरी कोष्ठ क्या होता है। तो आपका जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसको झिल्ली के आधार पर दो कोष्ठकों में बांटते हैं, बाह्य कोष्ठ जिसे आउटर चैम्बर कहते हैं और भीतरी कोष्ठ जिसे इनर चैम्बर कहते हैं। बाह्य कोष्ठ जो होता है यह बाहरी और भीतरी झिल्लियों के बीच का स्थान होता है। मैंने आपको बताया कि ऐसे माइटोकॉन्ड्रिया होता है, तो ये आपकी बाहरी झिल्ली है, ये आपकी भीतरी झिल्ली है। तो ये बीच में जो होता है इसे हम बाह्य कोष्ठ कहते हैं। बाह्य कोष्ठ होते हैं जो लगभग साठ से साठ से अस्सी एंगस्ट्राम होता है, साठ से अस्सी एंगस्ट्राम होता है। और आपका जो भीतरी कोष्ठ होता है, भीतरी झिल्ली जो होता है इसके द्वारा, यह जो भीतरी कोष्ठ होता है ये भीतरी झिल्ली द्वारा घिरा हुआ होता है, बीच का काफ़ी बड़ा स्थान होता है। ये सारी बीच का जो स्थान है ये आपका भीतरी झिल्ली हो जाएगा और इसमें आपका एक सघन और कणिका युक्त जलीय पदार्थ भरा होता है जिसे हम मैट्रिक्स कहते हैं। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है? आपका ऑप्शन नंबर एक जो है राइट हो जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया के जो बाहरी और भीतरी झिल्लियों के बीच का जो स्थान होता है वो आपका बाह्य कोष्ठ होता है, इनर चैम्बर, आउटर चैम्बर होता है। Okay, option number first right है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑक्सीसोम्स या एफ वन कण कहा जाता है गाल्जी काय को, माइटोकॉन्ड्रिया को, राइबोसोम्स को, तारक काय को। तो चलिए बता दीजिए क्या हो सकता है। ऑक्सीसोम्स ही जिसे हम एफ वन कहते हैं किसको कहा जाता है? तो आंसर देने की कोशिश कीजिए क्या हो सकता है। तो आपका इसमें जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, माइटोकॉन्ड्रिया को झिल्ली के आधार पर हम बताएं दो भागों में बांटते हैं, दो कोष्ठकों में बांटते हैं, बाह्य कोष्ठ, भीतरी कोष्ठ। तो भीतरी कोष्ठ और क्रिस्टी की सतह पर बहुत से सूक्ष्म कण पाए जाते हैं जिसे एफ वन कण या ऑक्सीसोम्स कण कहते हैं। जैसे देख लीजिए, ये मैंने बताया कि आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, इसके अंदर आपके ये अंगुली जैसी संरचना पाई जाती है।
ये जो होता है आपका बाह्य कोष्ठ होता है, ये आपका भीतरी बाहरी, ये आपका बाहरी जो झिल्ली है, ये आपका आंतरिक झिल्ली है, इसके बीच में आपका बाह्य कोष्ठ पाया जाता है। बाह्य कोष्ठ जो होता है आपका जो आंतरिक भीतरी को झिल्ली होती है उसके अंदर एक काफ़ी बड़ा स्थान होता है जिसमें जलीय पदार्थ भरा होता है, जिसे मैट्रिक्स कहते हैं और मैट्रिक्स कहते हैं। और आपको ये भी मैंने बताया कि इसके अंदर जो ये गुहा जैसी संरचना, इस टाइप से जो संरचना होती है, ऐसे ऐसे करके उंगली के आकार की जो संरचना होती है, ये सारी जो संरचनाएं पाई जाती हैं इनको हम क्रिस्टी कहते हैं। तो इन क्रिस्टी और आपका भीतरी झिल्ली, इन दोनों के बीच में बीच की सतह, ये जो हल्की सी बीच की परत बच रही है, इसमें छोटे छोटे कण पाए जाते हैं जिन्हें हम एफ वन कण या ऑक्सीसोम्स कहते हैं। और ये सात से सौ एंगस्ट्राम की लंबाई के टेनिस के रैकेट के आकार के होते हैं। और प्रत्येक एफ वन कण जो होते हैं तीन भाग में होते हैं, आधार, वृंत और सिर। ठीक है, तो इसमें आपका ऑप्शन कौन सा राइट है? ऑक्सीसोम आपका माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सीकरण की इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र एवं फास्फोरिलीकरण की प्रक्रिया माइटोकॉन्ड्रिया के किस भाग में संपन्न होती है? ऑक्सीसोम्स, सेंट्रोसोम, राइबोसोम्स, लाइबोसोम्स। तो चलिए बता दीजिए कि जो ऑक्सीकरण की इलेक्ट्रॉन है वो अभिगमन तंत्र और फास्फोरिलीकरण की प्रक्रिया माइटोकॉन्ड्रिया के किस भाग में होती है। तो चलिए आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो अभी मैंने आपको बताया कि जो भीतरी झिल्ली है और क्रिस्टी की सतह पर बहुत से सूक्ष्म कण छोटे कण पाए जाते हैं जिसे हम एफ वन कण या ऑक्सीसोम्स कहते हैं। और ये सात से सौ एंगस्ट्राम की लंबाई के टेनिस के रैकेट के आकार की होती है। और प्रत्येक एफ वन कण जो होते हैं तीन भागों में बटा रहता है, आधार, वृंत और सिर। और एफ वन कणों में इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र एवं ऑक्सीय फास्फोरी फास्फोरिलीकरण जो की प्रक्रिया होती है या काम में जो आने वाले एंजाइम पाए जाते हैं, इसी कारण इन्हें हम इलेक्ट्रॉन अभिगमन कण भी कहते हैं। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, ऑक्सीसोम्स। ऑक्सीसोम्स को हम एफ वन कण भी कहते हैं। तो एफ वन कण में जो होते हैं इसमें इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र एवं ऑक्सी फास्फोरीकरण में काम आने वाले एंजाइम पाए जाते हैं, इसी कारण इन्हें हम इलेक्ट्रॉन अभिगमन कण भी कहा जाता है। तो आपका ऑप्शन कौन सा राइट है? आपका फर्स्ट जो है राइट हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, माइटोकॉन्ड्रिया के संबंध में कौन सा सही सुमेलित है? आपको बताना है माइटोकॉन्ड्रिया के संबंध में कौन सा सही सुमेलित है। प्रोटीन है पचास दशमलव दो तीन परसेंट, फास्फोलिपिड है पच्चीस परसेंट, आर एन ए है पॉइंट फाइव परसेंट और आपका डीएनए है कुछ मात्रा। तो आपको इसमें माइटोकॉन्ड्रिया का रासायनिक संगठन बताना है कि माइटोकॉन्ड्रिया में क्या कितने परसेंट पाए जाते हैं। प्रोटीन क्या फिफ्टी परसेंट पाए जाते हैं, फास्फोलिपिड क्या twenty five percent, R N A point five percent, D N A की कुछ मात्रा में पाए जाते हैं। तो ये आपको बताना है कौन सा इसमें गलत है, कोई एक गलत है। तो आपका जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसमें आपकी प्रोटीन की जो मात्रा होती है वो सिक्सटी फाइव Point seven zero percent होता है। आपके प्रोटीन की मात्रा माइटोकॉन्ड्रिया में sixty five point zero seven zero percent होता है और आपका फास्फोलिपिड जो होता है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है और आरएनए की मात्रा आपकी पॉइंट फाइव परसेंट होती है और डीएनए जो होती है थोड़ी मात्रा में, कम मात्रा में पाए जाते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है ये आपका सही सुमेलित नहीं है। प्रोटीन की मात्रा सिक्सटी फाइव से sixty five point seven zero percent पाई जाती है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? गाल्जी काय, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, ऑक्सीसोम। तो इसको तो आप लोग बहुत आसानी से बता सकते हैं क्योंकि बचपन से पढ़ते आए हैं कि कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है। तो चलिए जल्दी से बता दीजिए क्या हो सकता है, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहते हैं क्योंकि यहाँ पर सभी खाद्य पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है। खाद्य पदार्थ में आपके कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन आ जाएंगे। तो यहाँ जो माइटोकॉन्ड्रिया है यहाँ पे सभी प्रकार के जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनका ऑक्सीकरण हो जाता है, जिसके फलस्वरूप हमको ऊर्जा प्राप्त होती है। ऑक्सीकरण मतलब उनके सारे अणु जो हैं आपस में टूट जाते हैं तो उनका ऑक्सीकरण हो जाता है, जिससे हमें एनर्जी या ऊर्जा प्राप्त होती है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है? ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। कोशिका का पावर हाउस जो है माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। एटीपी का निर्माण होता है, एटीपी का निर्माण कहाँ होता है? एडीपी और अकार्बनिक फास्फेट से, एडीपी और अकार्बनिक पोटेशियम से, एक व दो दोनों से, ना तो एक ना तो दो। तो चलिए बता दीजिए क्या हो सकता है, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर सभी खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप ऊर्जा उत्पन्न होती है। और यह जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वो एटीपी के रूप में होती है। एटीपी का फुल फॉर्म एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और ये एटीपी के रूप में होती है। और इस यह ऊर्जा का जो निर्माण होता है वो एडिनोसिन डाइफॉस्फेट जिसे एडीपी कहते हैं और अकार्बनिक फास्फेट के सहयोग से होता है। तो उत्पन्न ऊर्जा जो है कोशिका के विभिन्न प्रकार की क्रियाओं में काम भी आती है। ऊर्जा के साथ साथ पदार्थों के पूर्ण ऑक्सीकरण में कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल भी बनते हैं। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन है? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, एडीपी और आपका अकार्बनिक फास्फेट के रूप में एटीपी का निर्माण होता है। तो आपको मैं फिर से बता दूं कि माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहते हैं क्योंकि यहाँ पे सभी प्रकार के जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनका ऑक्सीकरण होता है और ऑक्सीकरण हो जाता है तो हमको एनर्जी या ऊर्जा मिल जाती है। और यह जो ऊर्जा हमको मिलती है वो एटीपी के रूप में हमको मिलती है। और एटीपी का जो निर्माण होता है वो एडी एडीपी जो होता है और आपका अकार्बनिक फास्फेट के सहयोग से होता है। एडीपी हमारे शरीर में पहले से रहता है और जो हम भोजन खाते हैं उसको हम उससे जो हमको ऊर्जा मिलती है वो एटीपी के रूप में मिलती है। तो एटीपी जो होता है उसका निर्माण जो होता है वो एडीपी और अकार्बनिक फास्फेट के सहयोग से होती है। और इससे जब ऊर्जा उत्पन्न होती है तो ये कोशिका जो होती है विभिन्न प्रकार की क्रियाएं भी करती रहती हैं और ऊर्जा के साथ साथ पदार्थों का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है जिससे कार्बन डाइऑक्साइड और जल भी बनते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, एडीपी और अकार्बनिक फास्फेट। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अक्सर पूछता है कि हमारे बॉडी में ऊर्जा जो है किस रूप में संचित रहती है, एटीपी के रूप में कि एडीपी के रूप में? तो एटीपी के रूप में रहती है और एटीपी के रूप में रहती है ऊर्जा, और इसका जो निर्माण होता है, एटीपी का जो निर्माण होता है वो एडीपी और अकार्बनिक फास्फेट के सहयोग से होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑक्सीकरण की क्रेब्स चक्र प्रक्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में कहाँ संपन्न होती है? ऑक्सीकरण की जो क्रेब्स चक्र प्रक्रिया होती है वो माइटोकॉन्ड्रिया में कहाँ पे संपन्न होती है, ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है मैट्रिक्स में, सेकंड है ऑक्सीसोम्स में, थर्ड है राइबोसोम्स में, फोर्थ है लाइसोसोम्स में। तो चलिए बता दीजिए कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो होती है ये ऑक्सीकरण की पूर्ण प्रक्रिया जो होती है, ऑक्सीकरण की जो भी क्रिया होती है वो सारी आपकी माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। उसके निम्न क्रम कई क्रम है, कई क्रम में होते हैं। जैसे पहला क्रम है क्रेब्स चक्र, उसके बाद इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र होता है, उसके बाद ये आपका फास्फोराइलेटिंग तंत्र होता है। इस प्रकार से तीन तंत्र होते हैं आपका ऑक्सीकरण की प्रक्रिया को संपन्न करने के लिए। तो आपका जो क्रेब्स चक्र होता है, यह यह चक्र जो होता है माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में पूर्ण होता है और यहाँ पर चक्र के सभी बीकर जो होते हैं ये घुलित अवस्था में पाए जाते हैं। इसके द्वारा पाइरुवेट अणुओं का ऑक्सीकरण होकर कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होती है और उपापचयी पदार्थों से हाइड्रोजन अणु निकलते हैं जो शीघ्र ही प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन में टूट जाते हैं। उसके बाद आपका इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र होता है, ये इसको हम श्वसन श्रृंखला भी कहते हैं। और ये जो होता है क्रेब्स चक्र के द्वारा उत्पन्न जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अब इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र में प्रवेश करते हैं और जहां वे तंत्र के विभिन्न अवयवों द्वारा ऑक्सीजन ऑक्सीजन आपका जो है और प्रोटीन जो होता है ये आपका एंजाइम के माध्यम के बाद कोएंजाइम क्यू के बाद कोशिका द्रव्य में आ जाते हैं और जिससे सहयोग करके जल बना लेते हैं। यह क्रिया जो होती है वो माइटोकॉन्ड्रिया के क्रिस्टी में होती है। उसके बाद थर्ड स्टेप आपका फास्फोराइलेटिंग तंत्र होता है। यह तंत्र जो होता है वो इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र से जुड़ा रहता है और तीन स्थानों पर ये होता है। एटीपी के रूप में जब जाता है तो एनएडीपी और एफएडी होता है, फिर एनए एटीपी जो होता है ये आपका सीवाईटीबी होता है, फिर आपका एटीपी में जाता है और यह तीन स्थानों पर एटीपी का निर्माण करता है। फास्फोराइलेटिंग तंत्र जो होता है यह तंत्र इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र से जुड़ा रहता है और यह तीन स्थानों पर एटीपी का निर्माण करता है। तो इस प्रकार आपका क्रेब्स चक्र प्रक्रिया जो है ये माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होती है। तो आपका ये जो ऑक्सीकरण की प्रक्रिया है तीन चक्रों में पूरा होता है, क्रेब्स चक्र, इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र चक्र और आपका फास्फोराइलेटिंग तंत्र होता है। सबसे पहले आपका क्रेब्स चक्र होता है जिसमें आपका ऑक्सीजन जो होता है मैट्रिक्स में पूर्ण होता है और सभी चक्र जो होते हैं ये जो बीकर होते हैं उसको घुलित अवस्था में पाए जाते हैं। इसके द्वारा पाइरुवेट अणुओं का ऑक्सीकरण होकर कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है और उपापचयी पदार्थों से हाइड्रोजन अणु जो होते हैं निकलते हैं, जिससे शीघ्र ही ये प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स में टूट जाते हैं। उसके बाद इलेक्ट्रॉन का अभिगमन होता है जिसमें क्या होता है क्रेब्स चक्र में जो इलेक्ट्रॉन बने रहते हैं वो अब इलेक्ट्रॉन अभिगमन तंत्र में प्रवेश कर जाते हैं और जहाँ से वह तंत्र के विभिन्न अवयवों द्वारा ऑक्सीजन और प्रोटॉन जो है उसके
इसका नंबर वाला जोड़िए।
तो प्रोटॉन के बाद जो कोशिका द्रव्य होते हैं ये आपके इसके सहयोग से जल बनते हैं और यह क्रिया जो होती है माइक्रोकॉन्ड्रिया के क्रिस्टी में होती है। उसके बाद तीसरा स्टेप आपका फास्फोराइलेटिंग तंत्र होता है। यह तंत्र जो होता है इलेक्ट्रॉन के अभिगमन तंत्र से जुड़ा रहता है और तीन स्थानों पर एटीपी का निर्माण करते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। ऑक्सीकरण की जो क्रेब्स चक्र प्रक्रिया होती है वो माइक्रोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होती है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गाल्जी काय की खोज किसने किया था? गाल्जी काय या गाल्जी काय की खोज किसने किया था? पहला ऑप्शन है कैमिलो गोल्जी, सेकंड है के आर पोर्टर, तीसरा ऑप्शन है डी दुबे, फोर्थ है पेलोडे। तो चलिए बता दीजिए, गोल्जी काय को ही गोल्जी बॉडीज भी कहते हैं, तो गोल्जी काय की खोज किसने की थी ये आपको बताना है। तो आपका गोल्जी काय की जो खोज है वो सबसे पहले सन अट्ठारह सौ अट्ठानवे में कैमिलो गोल्जी ने किया था और गोल्जी काय को लाइपोकॉन्ड्रिया भी कहते हैं और ये नीले हरे शैवालों, जीवाणुओं और माइक्रोप्लाज्मा को छोड़कर अन्य सभी जीवधारियों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। और पौधों में जो गाल्जी काय है उसको हम डिक्टियोसोम भी कहते हैं। और गाल्जी काय की गुहिकाओं में अनेक प्रकार के एंजाइम तथा पॉलीसेकेराइड आदि पाए जाते हैं और अतः गाल्जी काय जो होता है ये स्रावी कोशिकाओं में अधिक पाए जाते हैं और विभिन्न पदार्थों का स्रावण करना जो है गाल्जी काय का एक प्रमुख कार्य होता है। ये शुक्राणुओं के अग्रपिंडों के निर्माण में भी सहायक होते हैं। जंतुओं में गाल्जी काय में विभिन्न प्रकार के हार्मोन्स भी स्रावित होते हैं और ये कोशिका विभाजन के समय कोशिका पट्टी के निर्माण में भी सहायक होते हैं। तो आपका गाल्जी काय की जो खोज है वो आपके कैमिलो गोल्जी ने किया था। ये आप ऐसे ही बता सकते हैं क्योंकि गोल्जी काय और यहाँ पे गोल्जी लगा है तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिक्टियोसोम के नाम से किसे जाना जाता है? राइबोसोम्स, लवक, लाइसोसोम्स, गाल्जी काय। तो अभी मैंने आपको बता दिया, तो जल्दी से बताइए कौन सा ऑप्शन हो सकता है डिक्टियोसोम के नाम से किसे जाना जाता है। आप लोग जो भी क्वेश्चन होता है उसके साथ साथ जो डिटेल बताए जाते हैं उसको आप लोग ध्यान से सुना करें, क्योंकि डिटेल में ही सारे क्वेश्चन रहते हैं, उसी से रिलेटेड रहते हैं क्वेश्चन, इसीलिए आप लोग डिटेल को ध्यान से सुना करें और उसको आप लोग नोट करने की भी कोशिश किया करें। वीडियो को पॉज करके जो मेन पॉइंट बताया जाता है उसको आप लोग नोट कर लिया करें, इससे आप लोग को काफ़ी कॉन्फिडेंस आ जाएगा और उन सारी चीज़ों के बारे में पूरा अच्छे से नॉलेज हो जाएगा, क्योंकि किसी भी पार्ट के बात बारे में जो भी बातें बताई जाती है वो पूरा निचोड़ बचाया जाता है, पूरा डिस्कशन किया जाता है उसके बारे में। तो इसीलिए आप लोग डिटेल तो ज़रूर सुना करें, ध्यान से सुना करें। तो बताना है आपको डिक्टियोसोम के नाम से किसे जाना जाता है। तो डिक्टियोसोम आपका जो गोल्जी काय है, इसी गोल्जी काय को मैंने बताया कि उसकी खोज अट्ठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में कैमिलो गोल्जी ने किया था। गोल्जी काय को लाइपोकॉन्ड्रिया भी कहते हैं। ये नीले हरे शैवालों, जीवाणुओं, माइक्रोप्लाज्मा को छोड़कर अन्य सभी जीवाणुओं के जीवधारियों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। और पौधों में जो गाल्जी काय पाए जाते हैं उसको हम डिक्टियोसोम के नाम से जाने जाते हैं। डिक्टियोसोम के नाम से जो है आपको किसका किसको जाना जाता है? गोल्जी काय को। और गाल्जी काय की जो गुहिकाओं में अनेक प्रकार के एंजाइम और पॉलीसेकेराइड भी पाए जाते हैं। और ये गाल्जी काय अंत जो होती हैं स्रावी कोशिकाओं में अधिक पाए जाते हैं। विभिन्न प्रकार के पदार्थों का स्रावण भी करना एक गाल्जी काय का एक प्रमुख कार्य होता है और ये शुक्राणुओं के अग्रपिंड के निर्माण में भी सहायक होते हैं। जंतुओं के जंतुओं में जो गाल्जी काय के विभिन्न प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं, ये कोशिका विभाजन के समय कोशिका पट्टिका के निर्माण में भी सहायक होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा, गाल्जी काय। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतःप्रद्रव्यी जालिका की खोज किसने की थी? K R Porter, D Dupe, K C Mehta, doctor B P Pal. तो आपको बताना है अंतःप्रद्रव्यी जालिका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की खोज किसने की थी। तो चलिए जल्दी से बता दीजिए कौन सा ऑप्शन आपका हो सकता है। तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका की जो खोज है ये के आर पोर्टर ने सन 1945 में किया था और ये केंद्रक कला से कोशिका कला तक फैली होती है और ये स्तनधारियों की लाल रुधिर कोशिकाओं की कोशिकाओं को छोड़कर सामान्यतः सभी सुकेंद्रीय कोशिकाओं में पाई जाती हैं। आपकी जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका है ये स्तनधारी की जो लाल रुधिर कणिकाएँ या आरबीसी होती हैं उनकी कोशिकाओं को में नहीं पाया जाता है और उसको छोड़कर ये सभी जो सुकेंद्रीय जिसमें केंद्रक पाए जाते हैं सुकेंद्रीय कोशिकाओं में पाई जाती हैं और जीवाणु एवं नीलहरी शैवाल में भी इसका अभाव होता है। जीवाणु और नीलहरी शैवाल में भी आपके अंतःप्रद्रव्यी जालिका नहीं पाए जाते हैं और ये लिपोप्रोटीन की दोहरी इकाई झिल्ली से बनी होती है। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। के आर पोर्टर ने 1945 में अंतःप्रद्रव्यी जालिका की खोज की, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की खोज की थी। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसमें अंतःप्रद्रव्यी जालिका नहीं पाया जाता है? अभी मैंने आपको बताया कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका किसमें नहीं पाया जाता है। आरबीसी, जीवाणु, नीले हरी शैवाल, उपर्युक्त सभी। तो चलिए बता दीजिए जल्दी से कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है। मैंने आपको बता दिया है, तो आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका की जो खोज है वो के आर पोर्टर ने सन 1945 में किया था और ये केंद्रक कला से कोशिका कला तक फैली रहती हैं और ये स्तनधारी की जो आरबीसी होती है उनकी कोशिकाओं को छोड़कर सामान्यतः सभी सुकेंद्रीय कोशिकाओं में पाई जाती हैं और इसके साथ साथ जीवाणु और नीलहरी शैवाल में भी इनका अभाव होता है और ये लिपोप्रोटीन की दोहरी इकाई झिल्ली से बनी होती हैं। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन है? आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। आरबीसी में भी पाया जाता है, जीवाणु, नीलहरी शैवाल तीनों में पाया जाता है, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आकृति के आधार पर अंतःप्रद्रव्यी जालिका के प्रकार में शामिल है सिस्टर्नी, थैलियां, नलिकाएं, उपर्युक्त सभी। तो चलिए बता दीजिए कि आकृति के आधार पर जो आपका एंडोप्लास्टिक प्लाज्मिक रेटिकुलम है वो कितने प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार में बांटा गया है। तो आंसर देने की कोशिश कीजिए क्या हो सकता है। तो आकृति के आधार पर जो है ये तीन प्रकार के होते हैं। अंतःप्रद्रव्यी जालिका सिस्टर्नी होती है, थैलियाँ होती हैं, नलिकाएँ होती हैं। और नलिकाएं जो होती हैं ये छोटी, सपाट, शाखान्वित एवं विभिन्न प्रकार की होती हैं और इनका कार्य जो होता है वो कोशिका द्रव्य तथा केंद्रक द्रव्य के बीच संबंध स्थापित करना होता है। ओके, तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ राइट हो जाएगा। सिस्टर्नी, थैलियाँ, नलिकाएं जो होती हैं ये तीनों आपका अंतःप्रद्रव्यी जालिका के जो है प्रकार हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस अंतःप्रद्रव्यी जालिका में राइबोसोम्स नहीं पाए जाते हैं? राइबोसोम्स किन में नहीं पाए जाते हैं? सपाट अंतःप्रद्रव्यी जालिका, कणिकामय अंतःप्रद्रव्यी जालिका, एक व दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो आपको बताना है कि किसमें आपका राइबोसोम्स नहीं पाया जाता है। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है यदि पता हो तो। राइबोसोम की उपस्थिति के आधार पर जो होता है अंतःप्रद्रव्यी जालिका को दो प्रकार में बांटे जाते हैं, सपाट अंतःप्रद्रव्यी जालिका और कणिकामय अंतःप्रद्रव्यी जालिका। सपाट अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो होती हैं इनकी बाहरी कला सपाट और चिकनी होती है और इसमें जो है राइबोसोम्स नहीं पाए जाते हैं और ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग नहीं लेती हैं। सपाट जो होती हैं ये इसमें जो है आपका राइबोसोम्स नहीं पाए जाते हैं और ये आपके प्रोटीन संश्लेषण में भाग भी नहीं लेती हैं। और आपका जो कणिका में अंतःप्रद्रव्यी जालिका है इनकी जो बाहरी सतह होती है वो खुरदरी होती हैं और अर्थात इन, इनकी सतह पे राइबोसोम्स पाए जाते हैं और ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग भी लेती हैं। तो आपका पहले में जो है इसमें आपका राइबोसोम्स नहीं पाए जाते हैं, प्रोटीन संश्लेषण में भाग भी नहीं लेती हैं और कणिका में, में जो है प्रोटीन संश्लेषण में भाग भी लेती हैं और इसमें राइबोसोम्स पाए भी जाते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, सपाट अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो है इसमें आपके राइबोसोम्स नहीं पाए जाते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी अंतःप्रद्रव्यी जालिका प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेती है? सपाट अंतःप्रद्रव्यी जालिका, कणिकामय अंतःप्रद्रव्यी जालिका, एक व दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो अभी मैंने आपको बताया कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो होती है राइबोसोम्स की उपस्थिति के आधार पर दो प्रकार होते हैं, सपाट अंतःप्रद्रव्यी जालिका और कणिकामय अंतःप्रद्रव्यी जालिका। सपाट जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है इनकी बाहरी सतह जो होती है सपाट होती है, चिकनी होती है और इस पर राइबोसोम्स नहीं पाए जाते हैं और ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग भी नहीं लेती हैं। और आपके जो कणिका में अंतःप्रद्रव्यी जालिका है इनकी बाहरी सतह खुरदरी होती है और इनकी सतह पर राइबोसोम्स पाए जाते हैं और ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग भी लेती हैं। तो आपको कौन सा ऑप्शन राइट होगा, चलिए बता दीजिए जल्दी से। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो जाएगा, प्रोटीन संश्लेषण में भाग आपकी कणिका में अंतःप्रद्रव्यी जालिका लेती हैं और इनमें राइबोसोम्स पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अंतःप्रद्रव्यी जालिका के प्रमुख कार्य में शामिल है? अंतःप्रद्रव्यी जालिका का प्रमुख कार्य क्या है? पहला ऑप्शन है यह कोशिका में कंकाल की भांति कार्य करते हैं तथा उसे यांत्रिक शक्ति प्रदान करते हैं। सेकंड है यह पदार्थों के अंदर एवं बाहर आने जाने पर नियंत्रण रखती है। तीसरा है यह आनुवांशिक पदार्थ के अभिगमन में सहायता करती है। फोर्थ है उपर्युक्त सभी। तो आपको बताना है कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का वर्क क्या क्या है, कौन से वर्क में शामिल है। तो चलिए बता दीजिए क्या हो सकता है। तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका के कई कार्य हैं, जैसे अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो है ये जीव द्रव्य तंतुओं के द्वारा एक कोशिका को दूसरी कोशिका से संबंधित रखने में मदद करता है, कनेक्टिविटी बता बनाता है एक कोशिका से दूसरी कोशिका में। और यह कोशिका में कंकाल की भांति भी कार्य करता है और इसे यांत्रिक सहारा भी देता है। जो हमारे जीवद्रव्य होते हैं वो कंकाल की तरह भी कार्य करता है, जो हमको खड़े होने में या एक तरह का सहारा भी देता है। तो आपका ये राइट है।
सेकंड है इसमें यह पदार्थों के अंदर और बाहर जाने की के नियंत्रण को रोकता है, तो इसका ये भी आपका काम है। अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो है यह पदार्थों के अंदर और बाहर आने जाने पर नियंत्रण भी रखता है और यह कोशिका विभाजन के तल को भी निश्चित करता है। यह आनुवंशिक पदार्थों के अभिगमन में भी सहायता करता है और ये जो होता है कोशिका भित्ति एवं कोशिका विभाजन के बाद केंद्रक आवरण के निर्माण का भी कार्य करता है। और आपका कणिका में अंतःप्रद्रव्यी जालिका के ऊपर जो है लाइसोसोम्स होने के कारण ये प्रोटीन का संश्लेषण में भी सहायक होते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि आपको अंतःप्रद्रव्यी जालिका के मुख्य कार्य क्या क्या हैं। तो आपके आपके तीनों तीनों कार्य जो हैं ये आपके अंतःप्रद्रव्यी जालिका है। तो आपको ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ओके, तो इस प्रकार फ्रेंड आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा और आप लोगों को गाल्जी का, अंतःप्रद्रव्यी जालिका और माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में अच्छा खासा नॉलेज हो गया होगा और आप लोगों को अब इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे और आप लोग का कोई भी डाउट नहीं होगा। यदि कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट जरूर करें, मैं आपके सारे डाउट्स को क्लियर करने का प्रयास करूंगी। तो आप लोग एक एक कोशिकांग को क्लियर करते चलिए, उसको पढ़ते चलिए और आप लोग उसको नोट जरूर करते चले जो आप लोगों को समझ में ना आए। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आज का टॉपिक अच्छा लगा होगा और अच्छी नॉलेज अभी आप लोग प्राप्त किए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much all friends.